देवास जिले के पीपल लेरिया और सिहोर जिले के छीपानेर के बीच ककेडी नदी पर रहवासियों को आने जाने के लिए नाव का सहारा लेना पड़ रहा है बता दे ककेडी नदी पर पुल बनने का काम पिछले तीन महिने से चल रहा है से तीन दरजन से अधिक काओं के लोगों को आने जाने से असानी होगी लेकिन पूरी तरह से पुल नहीं बन पाने की वज़े से लोग जान जोखिम में डालकर नाव से आना जाना कर रहे है इस मामले पर जब पुल बनाने वाली कंपनी के ओनर सिधार से बात की गई तो उन्ह निशाना बनाते हुए नगदी सहीद सामान पर हाथ साफ कर दिया है जानकारी के अनुसाद जिला मुख्याले पर इस्तित गंच्छेत्र में किराना इस्टोर पर बीती राथ चोरों ने दुकान को अपना निशाना बनाते हुए दुकान के ताले तोड़कर दुकान में पहले लकडी से केमरा बेंड किया है उसके बाद अंदर घुसा है अंदर घुसके उसे सफसे पहले टीवी आर के वायरे निकाली है और उसके बाद उसने गटना को अंजाम दिया है तो आपनी दश्की से पहली तो जिख रहा है कि चोरी बड़ी है से अग्यात व्यक्ति के दुखान को पुरा लटने सकल को एक वार अपने तज्दिक के अभी एक व्यक्ति इसमें दिखाए दे रहे अपने आपको फूटेज में और दुखान से जो है सिगरेट के डिपे ये इसमें जो है चोरी होने की अपने को भी तक तज्दिक मीठी चीजे मिली है और बाद की प्रति जारी लापरवाही ने खोली पूल, ताजा मामला ग्राम पथरिया का है, जहां मन्रेगा योजना के अंतरगत गर्मी में लगबग 14 लाक रुपए की लागत से तालाब का निर्मार कराया गया है, जो पहली बरसात में ही फूट गया, ग्राम इनोर ने निर्माड एजंसी ग्राम पंचायद पर निर्माड कारी में गड़बडी के आरोप लगाएं उनका कहना है कि ग्राम पंचायद ने ठीक धंग से तालाप का निर्माड नहीं करवाया जिसकी वज़ा से पहली ही बारिश में तालाप बह गया है मजदूरूग की बजाए मशीनों से काम करवाया गया है ये इनका आरोप है डिनोरों से देखे भीम सेंटागुर की रिपोर्ट गिराम पथरिया में अमरोज सरावर तलाब जो बना वो दो-तीन दिन के बारिस में खूड़ गया है उससे बना है रोजगार गारेंटियो जना से पुराना काम है वो उसमें अभी काम चालू था है पुरा काम चल रहा है तो उपर से उपर फिलो होने कारूंड उसका पानी वह उपर बैय गया तो उपर बैय गया श्रीवपुरी पुलीस अधीक्षे रगुवन सिंग भदोरिया के अवैद मादक पदार्ट और अवैद शराब रखने और बेचने वालों के प्रतिकारवाई करने के निर्देश पर आज करेरा थाना पुलीस ने तीन व्यक्ति को अवैर इस मैक के साथ पकड़ा बता देया रोपी होगे कबजे से दस ग्राम इस मैक जिसके कीमत लगवा एक लाफ रुपए है और एक बाइक बरामत की गई है देखें पुल्दी गुप्ता के रिपोर्ट गदाई तरफ से कुछ लोग इसमेक लेकर मोश्चागी से अनुरा है कुछ सुचना पर से गदाई तरह पर दरुश्टी गई तो त भुष्ट गराम के लिए तरह एक मोश्चाग बरामत की गई है कुल एक लाख फुल लाख वपए एक लाख किश्मेक लगवा जाजार पर मोश्चागी गई है टामाटर के बढ़ते दाम के बीच यूए कॉंग्रेस बोपाल चाराहे पर टामाटर के हार पहन कर महंगाई के विरोध में किया अनोखा विरोध परदर्शन एनेस यू आई प्रदेश अद्यक्ष आशुतोष चौकसे ने कहा कि देश भर में इस वक महंगाई ने जनता का हाल बेहाल कर रखा मंडी में सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं बता दें इस वक्त बाजार में सब्जियां असी से सो रुपे किलो भिक रहे हैं बता दें सब्जियों के दाम इसलिए बढ़े हुए हैं क्योंकि इस समय सब्जियों की सप्लाई मार्केट में कम होने के चलते दाम बढ़े हुए हैं बीते दिनों हुई बारिश ने सब्जियों के दाउं आस्मान छुरे हैं लगबग सब्जियां 100 रुपे प्रतिक किलो चल रही है जिसमें टमाटर अधरक धन्या के भाव से भारी उच्छाल आया है कारकरताओं ने एलान किया कि महगाई कम नहीं हुई तो यूओ कॉंगरेस के कारकरता बड़ा अंदोलन करेंगे बारिश के कारण इन दिलों जगह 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 जलभराव की सिति बनी हुई है जिसे लोगों को परिशानी का सामना करना पर बता दे कि स्टेट हाईवे 11 से लगे डेला ग्राम में हाईवे में ही जलभराव की विकट सिति बन जाती है जिससे पूरा का पूरा स्टेट बताया जा रहा है समस्या दर्शकों से हैं और लोग प्रशाशन सहीद चुने जन प्रतिनीद्यों के यहां हर वर्ष उस समस्या से निजा दिलाने के लिए पहल करने की मांग करते हैं देखे प्रशान शुकला की रिपोर्ट बेरुंदा में प्रेम सुंदर का बड़ी टूर्णमेंट का भव शुवारम हुआ बेरुंदा तहसील के हाई स्कूल के ग्राउंड पर किया जा रहा है आयोजन आयोजन में रवी मालविय भाजपाक कार्तिकियस सिंग चौहान ने किया शुबारम ये आयोजन की प्रतम राशी एक लाख इक्क्यावन हजार रुपे रखी गई है कर्तिके सिंग चौहान ने सभी टीमों को कबड़ी के लिए उप्योग में आने वाले सभी सामगरी को देने का किया वादा देखे कनयानात की रिपोर्ट दत्या प्रदेश्ट ग्रीमंत्री डॉक्टर नरोत्र मिश्रा ने लगो 42 करोड की लागत से बने 168 पुलीस कर्मियों के आवासों का लोकार पड़ किया बता दे हाई राज भवन का निर्मार ग्वालिया जहांसी हाईवे पर मुक्य मंत्री पुलीस आवास च्योजना के तहत किया गया है ग्रीमंत्री ने कहा कि इसके साथ ही जिले के 85 फीज़ी पुलीस कर्मियों के सामने आवास की समस्या खतम हो जाएगी बचे 15% पुलीस कर्मियों के लिए भी आगमे वर्ष में आवास की सुविदा मुहया कराए जाएगी ये तीन बहु मंजिला इमारतों का नाम मा पितांबरा, मा इस्तंगर, मा तारा देवी के नाम पर रखा गया है इन आवासों में 24 आराज पात्रित और 144 आरक्षकों को आवास की सुविदा उपलब्ध कराई गई है एक ब्लॉक में साथ मंजिल और दूसरे ब्लॉक में दस मंजिलों का निर्मार कराया गया है देखिए मद्य प्रदेश की किसान ही तैशी सरकार में किसान डी एपी यूरिया के लिए हो रहा है परिशान वहीं दूसरी और प्रदेश के मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चौहान के दौरा किसानों को सारी समस्यां से निजाद दिलाने के लिए मंच पर बड़े बड़े वाय देखिया जारे एक और तो सरकार किसानों को सारी सुविधा62 монहाया करानी की बात करती है तो दूसरी तरव सहकारी संसाओं पर अंकुष नहीं होने से किसान परिशान नजर आते हैं मामला ऐसे ही सहकारी संसा पांजरा काशिर हमका है जहां यूरिया खाद नहीं होने से किसान परिशान है और धान लगाने का समय धीरे धीरे निकल रहा है लेकिन संसा में चल रहे हैं विवात के चलते किसान परिशान हैं देखे अलीला धर साहू की रिपोर्ट दान की बोनी की बिल्कुल तैयारी है धर लगाने की और ये पी यूरिया नहीं मिल रहा है सभी किशानों को फांजरा सोसाइटी थे जिनसमें उटिया सिलवाय अली वाड़ा हड़ो शिनवाय पांजरा ये गाउं जोड़े हुए हैं किसी भी किशान को यूरिया ये पी नहीं मिल रहा दिये गए आप 30 जनब बयान पर मंत्री ने कहा कि मेरे पिता की निधन को लंबा देने में विश्वास नहीं रखते हैं वो तो सिफ जनसेवा के मादिम से जवाब देने में यकीन रखते हैं उनका संस्कार भी ऐसे नहीं है कि वो अपने विरोध्यों के खिलाफ दोयम गर्जे की भाषा का उप्योग करें डॉक्टर मिश्री ने कहा कि राजनीती में सैमि संसंग नगर में एक घर से देर रात अमिट परवानाम का व्यक्ति बच्छडे को धक्का मार कर ले जाता दिखाए दिए जिसके कुछ दिर बाद निवस्टर भी नजर आया फिर बाद में कपड़े पहर आता दिखाई दे रहा है इस हरकत की वीडियो शोशल मीडिया पे व भान ठाकुर ने घर से बच्छडा चोरी करने की शिकायत थाने में की शिकायत करताओं ने आरोप रगाया की एक अदशी के दिन बच्छडा चोरी किया गया बच्छडे को तंत्र मंत्र के लिए बली दी गई जिससे बच्छडा अभी तक मिल नहीं पाया है देखिए दोनों आरोपियों के विरूद आवकारी एक के तहत मामना दर्शकर जेल भेज दिया गया है, देखे कुलदीव गुपता के रिपोर्ट कोटल बर्री में छोटी सी बात को लेकर विवाद इतना बढ़ गया कि यूवक ने कुलहाली से हमला कर दिया गायल यूवक को 100 डायल की मदद से जिला स्पताल में भरती कर आए गया, आपको बता दे कि ग्राव कोटल बर्री में छोटी सी बात को लेकर पडूसी ने यूवक पर हमला कर दिया गायल यूवक की पतनी ने बताया कि पड़ोस में रहने वाले मंतोस बाहर खड़े होकर बात्रूम कर रहे थे जिस पर मान सिंग ने उसे समझाने की कोशिश की लेकिन मंतोस ने जगडा चालू कर दिया बात इतनी बढ़ गए कि छोटी सी बात को लेकर यूवक ने घर से कुलहारी निकाल कर मान सिंग बंदेवार पर कुलहारी से हमला कर दिया पुलीस ने मौके पर पहुँचकर आरोपी को गिरफतार कर न्याले में पेश किया है फिलाल के लिए इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहेए एनिस्टूडे के साथ